Hello एवरीवन, subscribe कीजिए Kitchen Hub को और बेल आइकन को दबाइए मेरे लेटेस्ट video सबसे पहले पाने के लिए। तो आपने तो देख ही लिया, मैंने यहाँ बनाया है matar paneer और पनीर को मैंने कैसे निकाला है वो आप video डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख सकते हैं, क्योंकि ये पनीर मैंने निकाला है जब मैंने देसी घी घर पे निकाला था और उसी के मलाई से मैंने ये पनीर भी निकाला है। तो चलिए मैं आपको पनीर का टेक्सचर दिखाती हूँ। देख लीजिए, ये बिल्कुल मार्केट जैसा पनीर है, बहुत स्मूथ और बहुत ही स्पॉन्जी ये पनीर है। आप भी अगर घर पर घी निकालने के शौकीन हैं तो आप आसानी से, बहुत ही आसानी से आप पनीर निकाल सकते हैं उसी मलाई के दूध से। आप video आखिरी तक देखिएगा, बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा। तो मैं दिखा देती हूँ यहाँ पे पनीर। अब यहाँ पे मैंने पनीर को अच्छे से कट कर लिया है। देखिए कितना स्मूथ पनीर लग रहा है, एकदम परफेक्ट बना है पनीर हमारा और टेस्ट तो लग रहा है कि जैसे मार्केट से अभी-अभी ख़रीद कर लाया है। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक पैन, पैन में गया तेल और इसमें मैं डाल रही हूँ दो मीडियम साइज़ के प्याज, मोटे-मोटे कटे हुए, कोई फाइन चॉप नहीं करना है। और इसी में जाएगा मोटा-मोटा कटा हुआ दो बड़े साइज़ का टमाटर। इसे हमें सॉफ्ट करना है, पकाना नहीं है पूरे तरीक़ा से। तो अब इसमें डाल देती हूँ एक छोटा टुकड़ा अदरक का और आठ से दस लहसुन की कलियाँ। इसे भी इसी में डाल के सॉफ्ट करना है। अब इसमें जाएगा दो हरी मिर्च फ्लेवर के लिए। तो बस इसको तीन से चार मिनट के लिए ढक कर सॉफ्ट कर लेना है। इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा नमक। इसे पूरी तरीके से गलाना बिल्कुल नहीं है, बस इसको सॉफ्ट कर लेना है। तो देखिए ये सॉफ्ट हो चुका है। इसे हमें बनानी है ग्रेवी। तो इसे ठंडा कर कर मैंने एक मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब इसे हम पीस कर ग्रेवी तैयार कर लेंगे। ग्रेवी रेडी है, इसे मैं बाहर निकाल लेती हूँ। तो अब चलते हैं matar paneer बनाने के तरफ। मैंने ले लिया कढ़ाई, कढ़ाई में गया ज़ीरा लगभग एक चम्मच। अब इसी में जाएगा लाल मिर्च का पाउडर एक चम्मच या फिर स्वाद अनुसार। डायरेक्ट तेल में मिर्चें डालनी है। अब इसी में मैंने डाल दिया है पूरा का पूरा ग्रेवी।
अब इसमें जाएगा हल्दी पाउडर आधा चम्मच। हल्दी बाद में ही डालना है, पहले नहीं डालना है। डेढ़ चम्मच के करीब मैंने डाल दिया धनिया पाउडर। इसे करते हैं मिक्स। ये गया नमक। नमक स्वाद अनुसार ही डालें। अब ये गया हरा मटर। ये पूरा दो, दो सौ ग्राम हरा मटर है। ये भी इसमें गया। अब यहाँ पे मैंने ले लिया है कसूरी मेथी, जिसको मैं हाथों से रब करके डाल दे रही हूँ। यहाँ पे थोड़ा कैमरा हिल गया था, इसीलिए वीडियो साइड से आ गया है। साथ ही साथ में मेरा मसाला भी बनकर रेडी हो चुका है। इसे मैंने सात आठ मिनट के लिए ढक के भून लिया था। आप देख सकते हैं इसका कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है। यहाँ पे मैंने डाल दिया है पानी। करीब डेढ़ गिलास मैंने पानी डाला था। घबराना नहीं है क्योंकि पनीर बहुत ज़्यादा पानी सोखता है तो ये ग्रेवी लास्ट में एकदम गाढ़ी हो जाएगी। अब यहाँ पे मैं डालती हूँ पनीर। आप इसमें नमक चेक करके डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने पूरा पनीर डाल दिया। यहाँ पे आ गया है बॉयल। अब इसे ढक के और पकने देते हैं। देखिए, करीब करीब पाँच से छः मिनट के बाद हमारी ग्रेवी एकदम थिक हो गई है, एकदम गाढ़ा गाढ़ा। थिकनेस आप हमेशा अपने ही हिसाब से रखिए। अब ये गया आधा चम्मच से ज़्यादा गरम मसाले का पाउडर। इसे हम लास्ट में ही डालते हैं। इसे कर लेते हैं मिक्स। इसमें गया हरा धनिया। अब इसे ढक देते हैं। तो देखिए, हमारा matar paneer एकदम रेडी है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। video पसंद आए तो लाइक कीजिए, channel को subscribe कीजिए और comment करके बताइए आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं एक नए video के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।